हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात करेंगे सीटेट एग्जाम 2024 यानी कि 21 जनवरी को जो आपका पेपर होने वाला है उसमें आप 90 प्लस स्कोर कैसे करेंगे उसके लिए हम यहाँ पे डिस्कशन करेंगे। उससे पहले मैं कुछ इन्फॉर्मेशन बताना चाहूँगा कि आप अलर्ट रहिएगा, नहीं तो जैसे आप उम्मीद कर रहे होंगे ना 140, 130 इस तरीके का ना, तो आप थोड़ा सा अलर्ट रहिएगा। आप ला भी सकते हैं, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ज़्यादातर क्या कंडीशन रहती है इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हम यहाँ पे बात करेंगे कि हम 90 प्लस स्कोर कैसे करेंगे। तो ये नोटिस है आपके रिजल्ट की, अभी जो अगस्त का पेपर हुआ था, सी सीटेट अगस्त 2023 परिणाम और सार्वजनिक सूचना। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पेपर 1 का जो रिजल्ट रहा है, पेपर 1 में 15 लाख लोगों ने फॉर्म भरा था, जो एग्जाम में पेयर हुए थे वो बारह लाख तेरह हज़ार सात सौ चार लोग, और पास कितने हुए थे दो लाख अट्ठानवे हज़ार सात सौ अट्ठावन, यानी कि ट्वेंटी फोर के आसपास रिजल्ट बना था। ठीक, फिर उसके बाद पेपर 2 में मैं बता दूं आपके चौदह लाख लगभग फॉर्म भरे गए थे, ग्यारह या साढ़े ग्यारह लाख लोगों ने एग्जाम दिया था, उसमें से सिर्फ पास हुए थे एक लाख एक हज़ार सत्तावन, यानी कि आठ परसेंट रिजल्ट बना था। ठीक है, तो मैं ये कहना चाहता हूं कि जैसे जो लोग आ, मतलब ज़्यादातर यूट्यूब पे यही बताया जाता है कि 130 कैसे लाएं, 125 कैसे लाएं, आ, या फिर 120 कैसे स्कोर करें। आप यहाँ 120, 125, 1 मतलब जो भी स्कोर रहता है मैक्सिमम, वो बात तो छोड़िए, यहाँ पे देख रहे हैं ना कि पास होने का परसेंटेज क्या है 8%, मतलब साढ़े ग्यारह लाख लोगों में, ग्यारह लाख लोगों में से लगभग साढ़े ग्यारह, उसमें से सिर्फ एक लाख लोग पास हुए हैं। तो आप अंदाजा लगा सकते हो ना कि जैसे अगर आप ओबीसी हैं तो 82 और एसटी एससी हैं तो भी 82 है, और जनरल है तो आपका 90 मार्क्स होने चाहिए। तो यानी कि इसमें से अगर पेपर 2 की बात करें तो साढ़े ग्यारह लाख है, तो इसमें से मतलब साढ़े दस लाख लोग ऐसे हैं जो 90 या 82 भी नहीं ला पाए हैं। साढ़े दस लाख में से एक लाख लोग पास हो गए, मान लीजिए एक हज़ार, एक लाख एक हज़ार सत्तावन, तो बचे कितने आपके साढ़े दस लाख बचे। ठीक है, साढ़े दस लाख लोगों में से आ, कोई भी 82 या 90 मार्क्स नहीं ला पाया है, मतलब फेल हो गए हैं इस, इससे। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि सीटेट का पेपर कितना टफ आ रहा है। तो आप इस चक्कर में मत रहना हवा हवाई में कि 130 लाना है, 125 लाना है, 120। अगर आपके आ जाते हैं तो मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि आपको पढ़ना नहीं है, उस हिसाब से बिल्कुल पढ़ना है। आपके 130 आते हैं तो बहुत अच्छी बात है भाई, कांग्रेचुलेशन, बहुत बढ़िया है। लेकिन अलर्ट रहिएगा रिजल्ट को देख करके कि आप हवा में रहिएगा कि मेरे 130 आ रहे हैं, आप सारे सब्जेक्टों को बस थोड़ा थोड़ा देखते जा रहे हो, ऐसे नहीं पढ़ना है। मैं बता दूं इस बार का पेपर लोगों का यही हाल रहा है जिसकी वजह से ये परसेंटेज रहा है। और फिर पेपर 1 में भी देख लीजिए बहुत ज़्यादा रिजल्ट नहीं बना है, 12 लाख लगभग लोगों ने फॉर्म भरा है, 12 से ज़्यादा ही है, सॉरी पंद्रह लोगों ने, पंद्रह लाख लोगों ने फॉर्म भरा है, 12 से ज़्यादा लोगों ने एग्जाम दिया था, उसमें से लगभग 3 लाख के आसपास, दो लाख अट्ठानवे हज़ार है, तो 3 लाख के आसपास मान लो 24% रिजल्ट बना है। पूरे भारत की बात हो रही है, पूरे भारत भर में। तो अभी जो बीपीएससी का एग्जाम होने वाला है तो टीआरई थ्री वाला, तो उसमें आपको पेपर 1 क्वालिफाई होना चाहिए पेपर, क्योंकि पीआरटी की वैकेंसी उसमें सबसे ज़्यादा रहेंगी, तो आपको पेपर 1 क्वालिफाई होना बहुत ज़रूरी है। तो ये भी पेपर टफ आ रहा है, उसके साथ साथ जो पेपर 2 है ना, उसमें मैथ्स का पोर्शन, मैथ्स साइंस का और एसएसटी का, ये पोर्शन बहुत ही ज़्यादा टफ आ रहा है, तो इसको आपको बहुत ही अच्छे से पढ़ना है। मेरा कहने का मतलब ये है आ, नहीं है कि आप पढ़े ना या 120 स्कोर ना करें, 130 स्कोर ना करें, 140 स्कोर ना करें, आप बिल्कुल करिए, लेकिन मैं जहाँ तक मुझे लगता है ना कि 1000 लोगों में से सिर्फ 2 से 5 लोगों का ही रिजल्ट ऐसा रहा होगा जिसमें 120 से ऊपर रहा होगा, 1000 लोगों में से। अब अब अंदाज़ा लगा लीजिए कि 1 लाख लोग पास हुए हैं ग्यारह साढ़े ग्यारह लाख में से, तो अब 120 25 कितने रहे होंगे लगभग जो पास भी हुए हैं ज़्यादातर 90 और 82, 85 इसी तरीके से, मतलब 82 से लेके जैसे ओबीसी एसटी एससी है तो इधर से लेके 90 या 100 तक मान लीजिए, इसी के अंदर ज़्यादा स्टूडेंट हैं, ठीक है। तो 120 वाले चांसेस बहुत कम बनते हैं। तो मैं ये कह रहा हूँ कि आप लोग स्कोर अपना ना 110 लेके चलिए, 110 से ऊपर की मुझे प्लस करना है। बहुत मतलब आ, मैं ये कहूँगा कि आप बस ये सुन के कि 120 आ जाएंगे, बस नॉर्मली हर सब्जेक्ट को थोड़ा थोड़ा देख रहे हो, बहुत ही डीपली पढ़ो। अब ये सारी चीज़ें मैंने बता दी यहाँ पे, आप अपने से आइडिया लगा सकते हो। आ, मैं ज़्यादा तो नहीं बोलना चाहूँगा, फिर भी आप अपने तरीके से सोच लेना कि क्या स्थिति है रिजल्ट की, तो किस हिसाब से मुझे पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कुछ आइडियाज़ दे, दे, देने जा रहा हूँ कि किस तरीके से आपको करना है। तो सबसे पहला आपको काम करना है, सबसे पहला कि आपको 3 सब्जेक्ट लेने हैं। जैसे आपको जैसे भाषा का हो गया पहला, भाषा में देखिए हिंदी, हिंदी में आप यहाँ पे लगभग 25 करने की कोशिश करिए, 25 प्लस करने की कोशिश करेंगे तो आप 22, 23, 24 यानी कि या 26 इस तरीके से, या ज़्यादा भी हो सकता है। फिर उसके बाद लैंग्वेज 2 भी आपका आसान आता है, तो इसमें भी 25 की करने की कोशिश करिए, और पेडागॉजी यानी कि बाल विकास में भी 25 के, इन तीनों को 25 करने की कोशिश करिए, तो इसमें आपके लगभग इक्कीस बाईस मतलब इक्कीस बाईस तेईस या 24 25 26 इस तरीके से इन्हीं रेंज में आपके इन तीनों सब्जेक्ट में कोशिश करिए कि ये तीनों सब्जेक्ट लगभग आपके इतने स्कोर रहे हैं, ठीक है। फिर इसके बाद ईवीएस है आपका, फिर मैथ्स है, तो इसमें नॉर्मली स्कोर कर देंगे तो आप आसानी से, मतलब तीन में सोचे 20 20 अगर ला देते हैं तो ये देखिए 20 20 20 में जोड़ रहा हूँ, चलो ज़्यादा नहीं जोड़ रहा हूँ, तो कितने हो गए, सिक्सटी हो गए हैं, साठ नंबर। अब अगर किसी कोई जनरल का है तो उसे सिर्फ तीस नंबर लाना है, और मतलब मैं, मैं ये कर रहा हूँ कि एग्जैक्ट नाइन्टी ही नहीं लाना है, नाइन्टी प्लस भी लाना है। मैं मिनिमम लेके चल रहा हूँ कि अगर बीस बीस आप तीनों में लाते हैं तीन सब्जेक्ट में, तो मैथ्स में पंद्रह कर लीजिए, ईवीएस में पंद्रह कर लीजिए, और इतना आएगा नहीं, इससे ज़्यादा आता है आपका लगभग, उसमें भी अठारह उन्नीस बीस, किसी की मैथ्स अच्छी है तो पच्चीस भी आ सकता है। तो यहाँ से आप लगभग कितना स्कोर कर सकते हैं, तीस। तो देखिए सिक्सटी प्लस थर्टी कितना हो गया, नाइन्टी। और ये जरूरी नहीं कि बीस बीस ही रहेगा, ये पच्चीस, किसी में बाईस, किसी में तेईस, किसी में छब्बीस, जिसका जो सब्जेक्ट स्ट्रांग रहेगा वहाँ से वो बहुत ही ज़्यादा आगे जा सकता है। यानी कि मेरा कहने का मतलब है तीन सब्जेक्ट आप स्ट्रांग रखिए, तीन सब्जेक्ट अगर आप बेहतरीन रखेंगे जिसमें 25 के आसपास या थोड़ा सा कम या थोड़ा सा ज़्यादा स्कोर रहेगा तो आप बिल्कुल आसानी से 90 प्लस यानी 100 के आसपास पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जैसे इन्होंने यहाँ पे इस पेपर में देखिए सिर्फ चाइल्ड डेवलपमेंट 22 है और हिंदी में 20 है, दो सब्जेक्ट में अच्छा हुआ है। तो मैं यहाँ पे तीन आपको बोल रहा हूँ, तीन सब्जेक्ट में आप रखिएगा क्योंकि थोड़ा सा दो में रिस्की हो जाएगा। तीन सब्जेक्ट इतना स्ट्रांग पढ़िए कि उसमें आपके लगभग 25 के आसपास रहे, इक्कीस बाईस तेईस। तो देखिए दो सब्जेक्ट में जैसे इन्होंने किया स्कोर, आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन ये दो सब्जेक्ट में इस पेपर में अच्छा हुआ है, दो में दो सब्जेक्ट में अच्छा हुआ है। तो ऑलरेडी जो तीन सब्जेक्ट है आप देख सकते हैं नॉर्मल स्कोर है, तब भी आपके 91 बन जा रहे हैं आराम से। फिर पेपर 2 में देखेंगे, पेपर 2 में थोड़ा अलर्ट रहिएगा, पेपर 1 तो लगभग ठीक ठाक ही रहता है। पेपर 2 में देखेंगे तो आपके चाइल्ड डेवलपमेंट में जैसे यहाँ पे देखिए दो सब्जेक्ट में इसमें भी अच्छे आ गए हैं, तो दो में ही सब्जेक्ट आ गए हैं तो भी आपके आसानी से 98 बन गए हैं और सब में नॉर्मल है। मैथ साइंस थोड़ा टफ आती है, याद रखिएगा। अभी अगस्त वाले पेपर में किसी के तीस, तीस क्या मैं बोलूँ कि पच्चीस से लेके तीस तक लाने भी मुश्किल हो रहे थे, बहुत ज़्यादा टफ पेपर आया था। तो मेरा कहने का मतलब यही है कि आप अपने सब्जेक्ट जो आपका हिंदी, संस्कृत या इंग्लिश ले रहे हो उनमें आप कोशिश कर लेना कि 25 के आसपास हो। पेडागॉजी ये पार्ट बाल विकास का ये तीन पार्ट आसान आता है, कितना भी टफ करेगा तो इसमें आप 20 से लेके 25 के बीच में स्कोर कर लेंगे, कितना भी टफ कर देगा। लेकिन मैथ साइंस में या एसएसटी में टफ करेगा उसमें बहुत ऑप्शनल क्वेश्चन दे देता है, 1 2 3 4 या ए बी सी डी चारों सही है, तीन सही है, तो ऐसे में बहुत गलत होने के चांस हो जाते हैं, बहुत मुश्किल हो जाती है। तो इस तरीके से आप प्लानिंग करिएगा कि तीन सब्जेक्ट, मैं बार बार बोल रहा हूँ, तीन सब्जेक्ट इतना सॉलिड पढ़िए। तो देखिए जिसका जो सब्जेक्ट अच्छा हो उस तरीके से आप लेके चलना। आ, मैं तो यही कहूँगा कि जैसे दोनों लैंग्वेज जो होते हैं, हिंदी पहले लेते हो, हिंदी सभी की अच्छी रहती है, आप चाहे संस्कृत ले रहे हो या इंग्लिश ले रहे हो, इनमें कोशिश करिए कि आपके इन मतलब जैसे हिंदी में आप 20 से लेकर 25 स्कोर कर लीजिए, फिर संस्कृत या इंग्लिश ले रहे हो तो इसमें भी 20 से 25 के बीच में रखिए, और बाल विकास में यानी कि सीडीपी में भी आप 20 से 25 स्कोर रखिए। लगभग इस रेंज में अगर आप तीन में ये स्कोर किया आपने तो आराम से आप मतलब 100 के आसपास पहुंच जाओगे, मतलब 90 प्लस हो जाएंगे, कितना भी आ, हो सकता है 95, 98 या अगर आप और बेहतर कर लेते हो तो आपके 100 से पार हो जाएंगे। और किसी के 120, 30, 40 आ रहे हैं तो भाई बहुत अच्छी बात है, मैं मना नहीं कर रहा हूँ कि आपको उतनी तैयारी नहीं करनी है, लेकिन जिस तरीके से फेल हुए हैं स्टूडेंट आप समझ सकते हैं ना कि 8% रिजल्ट बना है पेपर 2 में, मतलब कि बारह लाख में से 1 लाख लोग पास हुए, तो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सीधे ग्यारह लाख लोग फेल हो गए ना, तो ग्यारह लाख लोग तो 90 भी नहीं ला पाए हैं, 82 भी नहीं लाए हैं एस टी एस सी वाले या ओ बी सी के अभ्यर्थी। तो उनके लिए बोल रहा हूँ कि आप आसानी से पास कैसे करेंगे। देखिए यूट्यूब पे तो बोला जाता है कि हाँ वन वन ट्वेंटी कैसे लाएं, वन एट थर्टी, लेकिन रियलिटी कुछ यही है। रियलिटी ये है ना कि one twenty, one thirty, one hundred twenty ये बहुत कम लोगों के स्टूडेंट के आते हैं, मतलब एक हज़ार में से एक या दो स्टूडेंट के ऐसे आते हैं बस।
या मैं कम ही ले रहा हूँ, ये लगभग पाँच हज़ार भी हो सकता है। ये पिछला पेपर तो बहुत टफ था, आप आइडिया नहीं लगा सकते कि क्या स्थिति रहने वाली है। और इस बार भी वही पेपर, वैसे ही पेपर टफ रहने वाला है। सीटेट पेपर बहुत ही अच्छा लेंदी होता है काफ़ी। तो और सबसे पॉइंट सबसे मेन पॉइंट ये है कि आप सो के जाइएगा पेपर में। अगर जो जो अभ्यर्थी सो के नहीं जाते हैं ना, वहाँ पे इतने बड़े बड़े क्वेश्चन होते हैं, पढ़ना और समझ के आंसर देना वही मुश्किल हो जाता है, आप वहीं बाहर हो जाते हो। जिसकी नींद पूरी नहीं है तो याद रखना उसके दस क्वेश्चन बेकार चले जाएंगे, समझ क्वेश्चन ही नहीं समझ पाओगे। चार लाइन का एक क्वेश्चन रहता है, ऑप्शन दो दो लाइन के रहते हैं ज़्यादातर क्वेश्चनों के। अगर आपका माइंड फ्रेश नहीं है तो आप थक जाओगे, माइंड एकदम नींद आ रही है, पढ़ ही नहीं पाओगे, कुछ भी नहीं समझ में आएगा आपको, फिर बाहर ही हो जाओगे, नहीं क्वालिफाई कर पाओगे। तो इसलिए दो दिन मतलब एक हफ्ते से पहले आप प्रॉपर नींद स्टार्ट कर दीजिएगा, क्योंकि लास्ट दिन अगर आप सोचोगे कि मैं जल्दी सो जाऊँ ना, तो वो नींद नहीं आने वाली है। आप पहले से आदत बनाइएगा एक हफ्ते से कि लगभग नौ दस या ग्यारह बजे तक सोने की, जिससे कि छः बजे उठ जाइए आराम से, या पाँच बजे उठ जाइए। लगभग छः सात घंटे की नींद लीजिएगा लगभग एक हफ्ते पहले से, या छः घंटे की, जितना जिसको रिक्वायरमेंट हो भाई, कोई पाँच घंटे भी सो लेता है तो वो अपने अकॉर्डिंग कर लेना। मैं मना नहीं कर रहा हूँ कि कितने घंटे सोना है, लेकिन जितना अच्छा फ्रेश माइंड रहेगा उतना अच्छा सीटेट का पेपर जाएगा आपका, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब यही है कि दो सब्जेक्ट अपना स्ट्रांग रखें। फिर एक बार आ, ये आ, अगर एक्चुअली बताऊँ तो ये मेरा ही, मैंने ही सीटेट का पेपर दिया था, वही है मैं आपको बता रहा हूँ थोड़ा सा, ठीक है। तो मैंने जो है दो सब्जेक्ट में लगभग अच्छे से कोशिश की थी। इसके साथ साथ देखिए यहाँ पे मैंने जैसे सीडीपी में 24 कर लिया था और संस्कृत में 23, तो आसानी से मेरे 98 बन गए। यहाँ पे सीडीपी में 22 कर लिया था और यहाँ पे 22 कर लिया था, आराम से 91 बन गए। इसके साथ साथ एक पेपर मैं और बता दूँ जिसमें दो ही सब्जेक्ट मैंने अच्छे किए हैं, ज़्यादा नहीं किए हैं। देखिए इसमें चाइल्ड डेवलपमेंट में 26 मार्क्स हैं, मतलब सीडीपी में 26 नंबर कर दिए। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे हिंदी में 25 नंबर कर दिए। देख रहे हैं ना आसानी से, कितना आसानी से पेपर वन में 93 पहुंच गए सिर्फ दो सब्जेक्ट में। तो मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप तीन सब्जेक्ट में रखिएगा, आप रिस्क मत लीजिएगा। तीन सब्जेक्ट में अगर आप देखिए, मैंने कहा था ना कि आप जरूरी नहीं कि बीस ही आएंगे, आपके 26 भी आ सकते हैं, 25 भी आ सकते हैं, 24 भी आ सकते हैं, 22 भी आ सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा कितने क्वेश्चन थोड़ा बहुत, लेकिन 20 प्लस करने की कोशिश करिएगा तीन सब्जेक्ट में। तीन सब्जेक्ट में 20 करेंगे तो 60 आराम से हो जाएंगे। तो देखिए दो सब्जेक्ट से ही मेरे कितने हो गए 25, अगर 26 से और 25 हैं तो ये हो जाएगा 51, 50 नंबर दो सब्जेक्ट से ही हो गए। और सब में देखिए नॉर्मली स्कोर है 14, 16, 12, सीधे 93 बन रहा है, कुछ खास नहीं है। अगर संस्कृत आपने अच्छी कर ली, पेडागोलॉजी 15 नंबर की, तो सीधे ही आपके बारह और सही हो जाएंगे। तो फिर इसके बाद मैथ्स में, इसमें मेरा छूट गया था कुछ, इसकी वजह से मेरे कम रह गए मैथ्स में, लेकिन मैथ्स में मेरे अच्छे आते हैं, ठीक है।
CDP होता क्या है सीटेट में, आपकी मैथ्स कितनी भी अच्छी है लेकिन वहाँ इतना लेंदी देता है पेपर ना कि आप टाइम कंज्यूमिंग है, आप थ्योरी पढ़ते पढ़ते ही आपका टाइम खत्म हो जाएगा। मैथ्स में पहुँचेंगे जब आप, तो अगर मैथ्स करते भी हैं तो आपका बहुत टाइम लेके चला जाएगा। इससे इसीलिए मैं कह रहा हूँ ना कि आप बाल विकास, हिंदी और भाषा का जो भी आप दोनों लोग हैं उनमें स्कोर बढ़िया करिएगा, क्योंकि ये पढ़ के बस आंसर देना रहता है और मैथ्स इसमें लेंदी देता है, आसान दे दिया तब तो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरीके से पेपर 2 में देख सकते हैं, यहाँ पे बाल विकास में 24 नंबर है, फिर उसके बाद हिंदी में 24 नंबर है, देख रहे हैं दो सब्जेक्ट लाया मैंने, और मैथ साइंस में 27 नंबर है, ज़्यादा नहीं है, और संस्कृत में 10 नंबर है। तभी मैं आ, ये देखिए पास पास है, क्वालिफाइड के हैं, ठीक है। इसमें भी लगभग आसानी से 90 प्लस स्कोर कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से अगर प्लानिंग से करोगे आप, उल्टा सीधा प्लानिंग मत बनाना, ठीक है। तो एक प्लान से चलेंगे तो। और एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि आप हमेशा यूट्यूब से ही मत करिएगा, पहले कॉन्सेप्ट करिएगा, फिर उसके बाद अपना क्लियर करिएगा। तो ये सिलेबस है, जो अभ्यर्थी हिंदी के हिंदी में सिलेबस डाउनलोड करिए और जो इंग्लिश के इंग्लिश में डाउनलोड करिए। इसका मैं टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप इसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं जिन अभ्यर्थी के पास हिंदी में पीडीएफ नहीं है सिलेबस की, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.